सहारा इंडिया समूह की चार कोऑपरेटिव सोसाइटीज में फंसे निवेशकों के लिए सरकार की ओर से बड़ा फैसला लिया गया है। जाने क्या है ताज़ा अपडेट। सहारा इंडिया समूह काफी वक्त से वित्तीय संकट से जूझता नजर आ रहा है। देश भर के लाखों निवेशकों का पैसा यहां फंसा हुआ है और वे इसे निकालने का प्रयास कर रहे हैं। निवेशकों को उनकी जमा राशि वापस मिल जाए, इसके लिए केंद्र की मोदी सरकार लगातार कोशिश कर रही है। शुरुआत में कुछ निवेशकों को दस हजार रुपये की आंशिक वापसी मिली थी, जिसके बाद से उनकी उम्मीद और बढ़ गई। हालांकि अभी भी बड़ी संख्या में निवेशक अपने पैसे वापस पाने को लेकर सरकार की ओर टकटकी लगाए बैठे हैं। ऐसे निवेशकों की परेशानी को देखते हुए सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। बिहार के तैंतीस हजार निवेशकों के कितने पैसे फंसे हैं सहारा इंडिया में? सहारा इंडिया समूह की चार कोऑपरेटिव सोसाइटीज में देश भर के लगभग 10 करोड़ निवेशकों का करीब एक लाख करोड़ रुपये फंसा हुआ है। बिहार के भी तैंतीस हजार निवेशकों पैसा फंसा हुआ है। बिहार के निवेशकों के करीब 410 करोड़ रुपये फंसे हुए हैं, जिसे वे निकलवाना चाहते हैं। केंद्र सरकार की पहल से कुछ निवेशकों को दस हजार रुपये वापस भी मिल चुके हैं। अब सरकार ने ये राशि बढ़ाकर पचास हजार रुपये कर दी है। निवेशक सहारा इंडिया ग्रुप के सीआरसी सहारा रिफंड पोर्टल पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आइए आपको बताते हैं कि इसके लिए आपको किन चीज़ों की जरूरत होगी और आप कैसे आवेदन कर सकेंगे। Sahara India refund updates, Sahara refund portal पर आवेदन के लिए जरूरी दस्तावेज क्या है? सहारा में निवेश की सदस्यता संख्या ग्राहक के पास होनी चाहिए। जमा खाता संख्या ग्राहक को देने की जरूरत होगी। आधार लिंक्ड मोबाइल नंबर ग्राहक के पास होना जरूरी है। जमाकर्ता का पासबुक उसके पास होना चाहिए। पैन कार्ड होना चाहिए यदि राशि पचास हजार से अधिक है। Sahara India refund न्यूज़, कैसे करें आवेदन और कहां जानें? सहारा का रिफंड पाने के लिए आपको सबसे पहले C R C S Sahara refund portal H T T P S colon slash slash mokrefund dot C R C S dot gov dot I N slash depositor slash register कोष्टक पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन के लिए आधार के अंतिम चार नंबर और आधार से लिंक्ड अपना मोबाइल नंबर भरने की जरूरत है। इसके बाद मोबाइल नंबर पर ओटीपी आपको मिलेगा, इसे भरना जरूरी है। इसके बाद फॉर्म आपके सामने ओपन हो जाएगा। ऑफलाइन फॉर्म डाउनलोड करने के बाद उसे भरकर स्कैन करके पोर्टल पर अपलोड करें। दी गई जानकारी की जांच के बाद रिफंड राशि आपको मिलेगी।